आप सब लोग आश्रा करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे सुबह सुबह का टाइम है और अब जो हैं सरभी आने लगी है सुबह सुबह बच्चों को बहुत जादा ठंड लगती है तो मैंने चलो आज गरम कपड़े निकाल लेती हूं कई दिन से सोच रहे थी लेकिन समझे नहीं आरा तो गरम कपड़े निकाल लेती हूं तो मैं चत पे आगए थी बहुत सारे गरम कपड़े लेकि आई हूं बच्चों के और सभी चत पे आ गए हैं दिव्यानशी इसके पापा और आरो अपनी साइकल ठिक कर वारा रहा है अपने पापा से तो चत पे आगे सब्सक्राइब कर देखते हैं सारे कपड़ों को दूप लगा लेती है क्योंकि दूप लगने से थोड़ी स्मेल सी निकल जाती है उसके बाद जो भी कपड़े मुझे लगेंगी कि दूल नहीं है वैसके सब दोड़ों के ही रखे थे उस टाइम पर अच्छे से मैंने पैक क बिचाई है क्योंकि तार पे तने कपड़ डालना इंपॉसिबल था अग्टार पे डेली के कपड़ इतने सारे हो जाते हैं तो तार पे नहीं ड़ पाते इसलिए मैंने नीचे कपड़ा बिचाया है और नीचे सारे कपड़ों को दूप लगा दूगी ये कौन बेने का ये आप अके स्मारी कपड़े हार अगती है वह है यह बुद आप लेने पड़ा इसे लूव है क्या बुलते सवेटर ना अब पिर आशे वुद है ना तो सटी पिया रहे ना तो राशी बुद आप रहे ने ने लिगे ने तंब लें लेगे मैंने फोट पहली ये मैंका लीव पुलबाद जुका चलो आपस मतर होना तो आप सारे बच्चों के ना कपड़ यहीं पर डाल दिये थे मैंने दिव्यांशी और आरप के जादे कपड़े निकाल ले थे क्योंकि छोटे बच्चों को सर्दी जादे लगती है और जल्दी लग जाती है अभी तो सर्दिया लंग अब शुट अच्छी न लगते पहले सूट पहन लेती ती सूट सिरवाती थी लेकिन अब न जब से कुर्तिया चल गई है तो अब ने चल गई है न तो अब तो मैंने काफे टायम से ना कुर्तिया लेना शूरू कर दिया है और भावी भी यहां पर बहुत सारे कपड़े व जोरू उर कहने को टोणा इतने सारे कपड़े हैं लेकिन अगर आप चलतो आपपड़े निल सकते बहुत तो च सब कहते हैं कि आर बे तो कपड़ इनी है और सभी बताओ ना अलमारी में रखने को भी जगह नहीं है इसलों की कपड़ों रखोंगे कहां निकाल तो लिये मैंने क्योंकि अभी तो गर्मी के कपड़ इनी रखे गए अभी समझ में नी आ रहा कैसा मुसम चल रहा है गर् थे हैं मतरपनीर, क्जाब कोटी दीनी हुआ बिद पकोटी ईट न講 दिलेशा मन्मी करा है तो जालना मन्मी कर था हुआ था है किना वहीं हो उच्छ के लिए सब्सक्राइब पाना strengthenington तो यहां पर चलते हैं फर्ण्स तियारी करते हैं और यहां पर बहए ने पर्वेन पैले ही काट रख रखे दे प्यास और टमाटर भावी ने कहा है कि मुश्य आपता बनाएगी तौही क्योंकि अच्छा बनाती है बच्चों को मेरी हाथ की सब्जी ज्यादध अच्छी लग प्षेश को नधी 2-1 या क मतलब श्रहा लेते हैं लेकिन बच्छों को सी पेटेय कंट डिया टोड़ी मैं है त belief in चोर्पानिर नेई तौर पाने गलो डाल गल करएं ज़म तके पीस के तरका ना दकाई हैझाए झाल भूँन के गलो तर देखेंगे ताकि ज़मशे फीचे बढ़ा लेगे पड़ीवटा लगा थी और पेसन तो पूँन भूँन यहां दाल निगा पोँन ग्रेवी ज़्योग है मतर पनीर काई। निदक कर दोखें यहां ने कुछा लगता है। तो यह दो आपकर हो, इसे थोड़ी से थीक हो जाती है। जो इसे घ्राइश निदक आपके काढ़ेशें तो यह तो प्योड़ार महाने के लिदता ने आपके कटाई। बिल्कुल अच्छे से मंद बरी पिस जाता है इसकी यह फाएदा होता है क्यों ना मतलब कोई भी हो सब्जी इसमें जाते मोटे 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 अच्छे नहीं लगते हैं मैं इसी तरह से ग्राइंड कर लेती हूं इससे अच्छे सब्स जाता है टामाटर प्याज और यहां थोड़ा सा जीरा डाल के जब जीरा बुन जाएगा तो इसमें प्यास इसमें सारे मसाले डाल देंगे जादे में मसाले को यूज नहीं करती हूं डेली में मतलब कोई फैस्टिवल वगर होता है तो थोड़ा सा ओर्षाई पनीर मतलम मतलम मसाला डाल देते हैं लेकिन डेली में तो सिर्फ बस मिर्च और धनिया नमक अखल यही जादे हैं क्योंक क्युक्त बाहना मिल जाता है ना खाने का तो इसलिह में आपका को और अगर घ्रासी मटर कची रह जाए ना तो उन्हें अच्छी नहीं लगते तो इस पहले ही मटर अलग से बॉयल कर ली थी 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 मैंने डाल दिया है और भी बैसन डाल कर देंगे ती में थी को शीवल घ् क्योंकि अब इसमें बॉयल भी आना है बॉयल आने के बाद मट्र बगर डाल देंगे और जब मट्र अच्छे से गल जाएगी तो इसके बाद फिर इसमें पनीर भी डाल देंगे जब कोई ऐसे सब्जी बनती है तो बच्चों जल्दी बूट लग जाती है इसलिए बच्चे दो तीन बार यहां पर होके बिचले गए थे बतानी बच्चों को तो क्या अच्छा लगता है मट्र पनीर छोले वोले बिंडी यही है हमारे बच्चों है तो फेवरिट डिश और बच्चों के थाली लगा देती हूं और आपको कैसा लगा मारा मट्र पनी और हमारा व्लोग दोनों कमेंट करके जरूर बताईएगा और फ्रेंड्स मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक आप खाना एंजोई कीजिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लग बइब बइब बगई